नमस्कार, स्वागत है आपका INN24 पर। आपके साथ मैं हूं कृति सिंह। बढ़ते हैं खबरों की ओर। बस्तर में 11 सितंबर को वन कर्मचारियों के द्वारा ड्यूटी करते हुए शहीद हुए वन कर्मचारियों को श्रद्धांजलि दी जाती है। आज भी वन मंडल कार्यालय में शहीद स्मारक पहुंचकर वन कर्मचारी एवं अधिकारियों ने शहीद हुए कर्मचारियों को याद किया और उनके परिवार को शॉल और श्रीफल देकर सम्मानित भी किया। हम आपको बता दें कि जंगलों में वन विभाग के द्वारा ड्यूटी की जाती है। यही कारण है कि नक्सली कई बार अपहरण कर वन कर्मियों की हत्या कर देते हैं। अब तक नक्सलियों ने कुल छह लोगों की हत्या की है। नक्सलियों ने पालनार, दोरनापाल, केतुलनाल, भैरमगढ़ और बीजापुर जिले में वन कर्मियों को मौत के घाट उतार दिया था। 11 सितंबर वन शहीद दिवस पर शहीद हुए वन कर्मचारियों को याद कर राष्ट्रीय गीत गाकर उन्हें सलामी देते हुए श्रद्धांजलि अर्पित की गई और उनके परिवार को शॉल और श्रीफल देकर सम्मानित किया गया।
हमारे बीच जितने वन कर्मचारी वनों की सुरक्षा और शासकीय कर्तव्य निर्वहन में शहीद हुए हैं, उनकी याद में ग्यारह सितंबर को वन शहीद दिवस मनाया जाता है। आज हम जो जगदलपुर वन वृत्त के अंतर्गत संभाग स्तरीय कार्यक्रम का आयोजन किया गया था, इसमें हमने जो आ, हमारे जो वन शहीद जगदलपुर वन वृत्त के अंदर छः लोग हुए थे, उन उनमें उनके जो आ, परिवार के जो सदस्य हैं उनको हम सम्मानित करते हैं साल श्रीफल से, और उनकी याद में राष्ट्रीय गी, गी, गीत किया जाता है, सलामी दिया जाता है।
हमारे चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना ना भूलें।